Good morning students, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप लोग अच्छे होंगे। आज आपकी worksheet नंबर 116 आई है, इसे अच्छे से लेबल कीजिए, इंग्लिश की है लिखिए, डेट, अपना नाम, अपने टीचर का नाम लिखिए, साथ में क्लास भी लिखिए। Good morning students, I hope you are all healthy and fine. Good morning मेरे प्यारे बच्चों, उम्मीद करती हूँ आप लोग सब अच्छे होंगे, फिट एंड फाइन होंगे। Read the lines given below, नीचे दी गई लाइंस को पढ़िए। They are from the poem Mister Nobody. ये जो आपकी लाइंस हैं ये आपको मिस्टर नोबडी से ली गई हैं। चलिए तो पढ़ते हैं। यहाँ क्या लिखा, I know a funny little man as quiet as a mouse. कहते हैं हमें मालूम है ये जो छोटा सा शैतान आदमी है ये बिल्कुल इस तरह से शांत है जैसे कि एक चूहा, है ना, क्योंकि चूहा शैतानी करके भाग जाता है और किसी को मालूम भी नहीं पड़ता। तो बोलते हैं here the funny little man is compared with the mouse. बोलते हैं कि जो यहाँ पे फनी आदमी है, जो छोटा सा शैतान बच्चा है, उसको किससे कंपेयर किया गया है? माउस से कंपेयर किया गया है, चूहे से कंपेयर किया गया है। Because they both do things very quietly. क्यों? क्योंकि दोनों लोग शैतानी बिल्कुल शांति से करते हैं और भाग लेते हैं, किसी को भनक भी नहीं पड़ती कि कौन शैतानी करके गया है, है ना। तो अब यहाँ बोलते हैं let us see one more example. चलिए एक और एग्जाम्पल देख लेते हैं। जैसे she runs as fast as a rabbit, वो ऐसे तेज़ दौड़ती है जैसे कि खरगोश दौड़ता है, है ना। तो ये क्या हुआ, her a girl's speed is compared with a rabbit. कहते हैं कि यहाँ पे लड़की की जो स्पीड है उसको रैबिट से कंपेयर किया गया है। As both of them run very fast. क्यों? क्योंकि दोनों जो हैं बहुत तेज़ दौड़ते हैं। Now look at the sentence given below. अब नीचे आपको कुछ सेंटेंस दिए गए हैं, उनको ज़रा ध्यान से देखिए। Some things creatures have been compared with some things someone on the basis of their common qualities. कहते हैं कि कुछ चीज़ों को, कुछ क्रिएचर्स को क्या होता है, दूसरी चीज़ों से, दूसरी क्रिएचर्स से कंपेयर किया जाता है on the basis of their common qualities. किस बेस पे किया जाता है, किस बिना पे किया जाता है, उनकी सामान्य गुण के ऊपर, है ना। किसी भी दो चीज़ों में अगर एक जैसे गुण होंगे तो हम उन्हें कंपेयर कर लेते हैं, है ना। Now read and complete the sentence. चलिए ज़रा इसे पढ़िए और नीचे जो सेंटेंस है उसको कंप्लीट करने की कोशिश कीजिए। Take the help of the picture as a clue. यहाँ पे आप पिक्चर की मदद ले सकते हैं क्लू के तौर पर। One has been done for you, एक आपके लिए करके दिखाया गया है। जैसे यहाँ देखिए, he is he is as clever as a fox. वो बहुत चालाक है जैसे कि एक लोमड़ी होती है, है ना। क्यों? क्योंकि वो लड़का भी चालाक है और लोमड़ी भी चालाक है, ठीक है। Preeti is as fast as a horse.
प्रीति जो है इतनी तेज़ दौड़ती है जितनी तेज़ घोड़ा दौड़ता है। यहाँ लिखा है this toffee is as sour as a lemon. कहते हैं कि ये टॉफ़ी इतनी खट्टी है जितना खट्टा लेमन होता है, है ना। अब यहाँ क्या बोलते हैं, the kitten is as soft as a, तो क्या हो जाएगा feather, F E A T H E R, ठीक है। तो क्या बोलते हैं कि ये कितना सॉफ्ट है, जैसे कि एक चिड़िया का पर, है ना, बिल्कुल सॉफ्ट। अब बोलते हैं this cookie as hard as a rock. Rock कह सकते हैं, स्टोन कह सकते हैं, दोनों चीज़ें कह सकते हैं, ठीक है। कहते हैं कि ये कुकी इतना ज़्यादा हार्ड है जैसे कि कोई पत्थर या कोई स्टोन हो, है ना। अब क्या लिखते हैं, she is busy as a bee, वो बिल्कुल मधुमक्खी की तरह बिजी रहती है, है ना। तो इसे आप लोग कर सकते हैं आसानी से, बहुत इजी था, आप लोग कर लेंगे। अब यहाँ देखिए आता है talking time. Dear children, look at the picture given on the right hand side carefully. आपको राइट हैंड साइड पे जो पिक्चर दी गई है उसको ध्यानपूर्वक देखिए। What do you think the people in the picture are talking about? आपको क्या लगता है इस पिक्चर में जो लोग दिख रहे हैं, आपको जो एनिमल्स दिख रहे हैं, वो किस बारे में बात कर रहे होंगे? Imagine and create their dialogues. Imagine कीजिए, सोचिए और अपने डायलॉग्स बनाइए। Say them out loud and write them in your notebook. इसे ज़ोर ज़ोर से बोलिए, पढ़िए और अपने नोटबुक में लिखिए। You may take the help of your elders too, और इसके लिए आप अपने घर के बड़ों की मदद भी ले सकते हैं। तो चलिए अब हम लोग इसका आंसर देखते हैं और फिर वीडियो को फिनिश करेंगे। देखिए आप इसका आंसर यहाँ से लिखेंगे, I climbed on the elephant, हम सब लोग एलिफेंट के ऊपर चढ़ गए हैं। Yes sister you are right, सही कह रही हो तुम। फिर ये डियर बोलती है thank God, यानी कि भाई अल्लाह का, भगवान का शुक्र अदा करो, ये गॉड नहीं है, thank God होगा, जी ओ डी आएगा, यहाँ स्पेलिंग मिस्टेक है। Thank God the elephant is sleeping, शुक्र करो भगवान का, अल्लाह का कि हाथी जो है वो सो रहा है, वरना हम लोगों को उठा के क्या करता, फेंक देता, है ना। तो इस तरह से आप लोग लिख सकते हैं। चलिए तो अच्छी worksheet को हम लोग यहीं खत्म करते हैं। अच्छी वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ इसे लाइक और शेयर करें। अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you for watching.